Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस video में लोग प्रतिशत और discount निकालने का सबसे बेहतरीन तरीका देखेंगे। और दोस्तों यहाँ पर थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन जो है थोड़ा नेक्स्ट लेवल का है, जिसमें अधिकतर स्टूडेंट गलतियाँ करते हैं और इसमें आपको कैलकुलेशन को आसान करके इजी वे में निकालना सिखाएंगे, तो इसे भी आप जरूर देखिएगा। तो दोस्तों आप जल्दी से video को लाइक कर दीजिए और ध्यान से सीखते रहिए। तो दोस्तों यहाँ पर पहला क्वेश्चन है प्रतिशत से कि 400 का 20% कितना होगा। ठीक है, तो देखिए क्या करेंगे, तो यहाँ पर 400 का निकालना है 20%, तो इस 400 का यहाँ पर 400 लिखेंगे और का के जगह पर गुना का चिन्ह लगा देंगे और 20 के जगह पर 20 और प्रतिशत का चिन्ह जहाँ भी आएगा ना इस तरह से, इस तरह का चिन्ह प्रतिशत का, तो उसके जगह पर बाटा में इस तरह से 100 लिख देंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर 0 है ऊपर वाली संख्या में और नीचे वाली संख्या में 0 है, तो यह दो जीरो से दो जीरो आसानी से कट जाएगा और आपका गुना करके आंसर आ जाएगा। लेकिन देखिए यहाँ पर तीसरा और चौथा क्वेश्चन जो है ना, इसमें कहीं भी जीरो नहीं लगा हुआ है, तो इसलिए आप इस क्वेश्चन को भी जरूर देखिएगा, क्योंकि इसे आसान कैलकुलेशन के साथ हम इजी वे में निकालना सिखाएंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या करते हैं, तो 0 से 0 काट दिए हैं। अब यहाँ पर जो बच गया उसे गुना कर लेंगे, तो 4 में 20 से गुना करेंगे तो 20 चौका कितना हो जाएगा, तो 80 हो जाएगा। यानी 400 का 20% कितना निकल कर आ गया, तो 80 निकल कर आ गया। अब देखिए यहाँ पर केवल यहाँ पर प्रतिशत निकालना था, तो इस तरीके से निकाले हैं। अब देखिए यहाँ पर छूट निकालना है कि 800 रुपया का 30% छूट, यानी 800 का कोई वस्तु है, अगर उस पर आपको 30% का छूट मिलेगा तो वस्तु आपको कितना रुपये मिलेगा, यह निकालना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले तो हम निकालेंगे कि छूट कितना रुपये का मिलेगा। तो देखिए छूट निकालने के लिए जिस तरीके से प्रतिशत निकाले हैं ना, उसी तरीके से निकालेंगे, यानी इस 800 का यहाँ पर 30% निकाल देंगे, तो 30 लिखेंगे और प्रतिशत के जगह पर बाटा में 100 लगा देंगे। तो देखिए दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा और यहाँ पर जो बच गया उसे गुना कर लेंगे, तो 8 में 3 से गुना करेंगे तो 24 आ जाएगा और यहाँ पर 0 है तो 0 लगा देंगे, यानी आपका यहाँ पर यह छूट निकल कर आ गया। छूट कितना रुपए का, तो 240 रुपये का आपको छूट मिल रहा है। तो देखिए 800 रुपये का वस्तु था और 240 रुपये का आपको छूट मिलेगा, तो वस्तु का दाम निकालने के लिए क्या करेंगे, वस्तु का दाम निकालने के लिए क्या करेंगे, तो यहाँ पर जो 800 रुपया था वस्तु का दाम और यहाँ पर जो छूट निकल कर आया 240 रुपया, इसमें से इसको घटा देंगे। तो देखिए घटाएंगे तो 0 का 0 और यहाँ पर 0 में से 4 नहीं घटेगा तो हासिल लेंगे, तो यह 10 बन जाएगा, 10 में से 4 घटेगा तो यहाँ पर 6 आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 7 बचा हुआ है क्योंकि एक हासिल दे दिए थे, तो 7 में से 2 घटाएंगे तो 5 आ जाएगा। यानी यहाँ पर आपका अगर 800 रुपये का कोई वस्तु रहेगा और उस पर 30% का छूट मिलेगा तो वस्तु आपको 560 रुपये में मिलेगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर तीसरे और चौथे क्वेश्चन को भी इजी कैलकुलेशन के साथ सॉल्व करना सीखते हैं। तो देखिए यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है कि 153 का 13% निकालना है। ठीक है, देखिए इसमें कहीं भी जीरो नहीं लगा हुआ है, तो क्या करेंगे, तो 153 का यहाँ पर 153 लिखेंगे और का के जगह पर गुना का चिन्ह और 13 के जगह पर 13 और प्रतिशत के जगह पर क्या करेंगे, तो बट्टा में इस तरह से 100 लगा देंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ऊपर किसी भी संख्या में जीरो नहीं है और नीचे जीरो है 100 में, तो जीरो तो कटबे नहीं करेगा। तो अब क्या करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले आसान तरीका यही है कि आप यहाँ पर गुना कर लीजिए। तो गुना करेंगे तो देखिए 13 तिया 39 और हासिल का 3, 13 पचे 65 और 3 जोड़ेंगे तो 68 का यहाँ पर 8 आ जाएगा और हासिल का 6, 13 कम 13 और हासिल का 6 जोड़ेंगे तो 19 आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसमें 100 से भाग करना है। तो देखिए दोस्तों 100 से भाग करना किसी भी संख्या में बहुत ही आसान होता है। कैसे करेंगे 100 से भाग, तो देखिए यहाँ पर 1989 में भाग करना है, तो इसको यहाँ पर इसी तरह से लिख लेंगे। और देखिए 100 में कितना जीरो है, तो 1 2 2 जीरो है, जितना जीरो रहेगा ना लास्ट से उतना अंक बाद दशमलव लगा देंगे। तो यहाँ पर 2 जीरो है तो लास्ट से 2 अंक बाद दशमलव लगाएंगे, तो 1 2 यहाँ पर दशमलव लग जाएगा। यानी यहाँ पर 153 रुपये का 13% कितना निकल कर आ गया, तो 19.89 रुपया निकल कर आ गया। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर चौथा क्वेश्चन है जिस पर हमको छूट निकालना है, यानी 999 रुपया का कोई वस्तु है जिस पर 9% का छूट मिल रहा है, तो 9% का छूट मिलने के बाद वह वस्तु आपको कितना रुपये मिलेगा यह निकालना है। ठीक है, तो देखिए क्या करेंगे, तो देखिए सबसे पहले जो वस्तु का दाम दिया रहेगा ना उसको हम 100% मान लेंगे। तो देखिए इसको हम 100% मान लिए क्योंकि वस्तु का दाम है तो इसको यह 100% ही ना होगा। अब देखिए यहाँ पर छूट कितना का है, तो 9% का है, तो जो छूट रहेगा इस 100% में से घटा लेंगे। ठीक है, तो देखिए जब 100% में से 9% घटेगा तो कितना आ जाएगा, तो 91% आ जाएगा, यानी 91%। ठीक है, यानी अगर आप 999 रुपया का 91% निकाल देते हैं तो आपका निकल कर आ जाएगा कि वस्तु आपको 999 रुपये का वस्तु 9% का छूट मिलने के बाद आपको कितना रुपये मिलेगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर 999 का हमको निकालना है कितना, तो 91%, तो गुना करेंगे और 91% से गुना कर देंगे। ठीक है, तो देखिए 999 और गुना यहाँ पर 91 के जगह पर 91 लिखेंगे और प्रतिशत के जगह पर बटा में यहाँ पर 100 लगा देंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, तो सबसे पहले इस 91 से 999 में गुना करना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर गुना कर लेते हैं 999 में 91 से। आप यह गुना कैलकुलेटर से भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम आपको गुना करके बताते हैं। तो देखिए 1 से किसी भी संख्या में गुना करते हैं ना तो वही आ जाता है। तो 1 से 999 में गुना करेंगे तो यहाँ पर 999 ही आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर 9 से गुना करना है तो 9 में 9 से गुना करेंगे तो 9 9 81 आ जाएगा, 1 यहाँ पर लिखेंगे और हासिल का 8 बच जाएगा। ठीक है, 9 9 81 और हासिल का 8 जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, तो 89, तो 89 का 9 और फिर से हासिल 8 बच जाएगा। 9 9 81 और हासिल का 8 जोड़ेंगे तो 89, तो 89 यहाँ पर लिख देंगे। अब इसको ऐड करेंगे तो 9 9 1 10 के 0 हासिल का 1, 9 9 18 और हासिल का 1 जोड़ेंगे तो 19 के 9 और हासिल का 1, 9 और 1 जोड़ेंगे तो 10, 10 का 0 हासिल का 1, 8 और 1 हासिल का जोड़ेंगे तो 9 आ जाएगा, ठीक है। यानी यहाँ पर आपका निकल कर आ गया, जब गुना किए तो 90,909 निकल कर आ गया। तो देखिए यहाँ पर लिख देते हैं 90909, इसको लिख दिए और इसमें भाग करना है 100 से। तो देखिए 100 से भाग करना बहुत ही आसान है, अभी हम आपको बताए हैं कैसे करेंगे 100 से भाग। तो इसमें भाग करना है तो इसको ऐसे ही लिख देते हैं। अब देखिए 100 में कितना जीरो है तो 2 जीरो है, तो लास्ट से 2 अंक बाद दशमलव लगा देंगे, तो 1 2 यहाँ पर दशमलव लगा देंगे, ठीक है। यानी यहाँ पर आपका निकल कर आ गया कि 999 रुपये का वस्तु 9% का छूट मिलने के बाद आपको 909.09 रुपये मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप प्रतिशत और डिस्काउंट दोनों ही बहुत ही आसान तरीका से निकाल सकते हैं। आशा करते हैं आपको video अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो दोस्तों video अच्छा लगा है तो video को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि ऐसी video आपको रेगुलर मिलती रहे।